एक से एक तोता हम पाल लेते हैं अपने घर पर, लेकिन इसीलिए नहीं पालते हैं क्योंकि हानियाँ ही हानियाँ होने लगता है। तो जिस चीज़ से हमको हानि है उसको हम अपने घर में क्यों रखें, तो उनको आसमान में ही रहने दीजिए। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि घर में तोता पालना चाहिए नहीं पालना चाहिए। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत ऐसे comment आते हैं कि हमको तोता चाहिए, हमको ये चाहिए, हमको वो चाहिए। तो वैसे ही हमारे एक भाई का comment आया हुआ था। भाई ने बोला था कि आप तोता का वीडियो बनाए हो, चलिए ठीक बनाए हो, लेकिन उसमें जो पिंजड़े का जिक्र किए हो वही आपने गलत कर दिया है। तो आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि पिंजड़े में तोता को पालना चाहिए या नहीं पालना चाहिए। तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और पालने पर क्या होता है, अगर आप पिंजड़े में तोता पालते हो तो क्या होता है उसको भी मैं बताने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि तोता एक ऐसा खूबसूरत पक्षी है जिसका बॉडी देख करके अच्छा लगता है। जैसे यहाँ पर पेड़ पौधे हरे कलर का है, वैसे तोता भी रहते हैं और उनकी जो आवाज़ है वो भी बहुत अच्छी रहती है। लेकिन उनको अगर कुछ दिनों तक, जैसे छोटे बच्चे हैं, कुछ दिनों तक ट्रेंड किया जाए तो वो आदमियों का भी आवाज़ निकालने लगते हैं, जो कि जिनके घर में रोज़ जो चलता रहता है वो अपने दिमाग में कैप्चर करते रहते हैं। और उसके बाद वो खाली समय पर जब कोई नहीं रहता है घर में तो उसको वैसे दोहराने लगते हैं। तो तोता के अंदर यही खासियत रहता है। इसीलिए जो महिलाएं हैं, जो माताएं बहनें हैं, उनका शौक़ रहता है कि हम अपने घर में एक तोता पालेंगे। तो चलिए आपको हम बताता हूँ कि तोता पालने से क्या हानि होता है। जैसा कि अगर आप लोग कुछ जो ज्योतिष शास्त्र पढ़े हुए हैं उनको पता होगा, जो किताबें पढ़े हुए हैं तोता के बारे में उनको पता होगा कि तोता को क्यों नहीं पालना चाहिए। जैसे आप पिंजड़े में तोता कोई कैद कर लेते हो तो अब उनको अगर अपने घर में लाते हो तो आपके घर में एक ना एक घटनाएं होती रहती हैं जो कि तोता पालने के पहले नहीं होती थी। अगर वो लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं और तोता पाले हैं और अभी उनके घर में कुछ ना कुछ घटना हो रहा है, छोटा मोटा हो या बड़ा हो, तो उनको फ़ौरन जो तोता है उसको आज़ाद कर देना चाहिए, क्योंकि आपके घर में और भी हानियाँ होने वाला है। और जो लोग सोच रहे हैं कि हम तोता पालेंगे, तो तोता अगर आपको पालना है तो आप बिना पिंजड़े में कैद किए तोता को पाल सकते हो। जैसा कि आप यूट्यूब पर बहुत वीडियो देख सकते हो, बहुत भाई बहनों ने तोता पाले हुए हैं और उनका भी आप चैनल पर वीडियो देख सकते हो सर्च करके यूट्यूब में। लेकिन अगर आप पिंजड़े में तोता पालने की अभी सोच रहे हो, अभी आपके घर में कोई घटनाएं नहीं हुई है तो आप तोता मत पालिए, क्योंकि आगे आने वाले समय में जब आप तोता पाल लोगे तो आपके घर में कुछ ना कुछ ज़रूर घटित होगा। तो इसलिए मैं आपको यह वीडियो में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। लोगों को पालना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर हाँ आप तोता का बहुत शौक़ है, तोता पालना ही चाहते हो, तो आप एक तोता का फ़ोटो लीजिए और अपने कमरे में उसको लगा दीजिए, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। जैसा कि मैं किताबों में पढ़ा हूँ, ज्योतिष शास्त्र में पढ़ा हूँ, तो वैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और ये मेरा फ़र्ज भी बनता है, क्योंकि हमने तोता का वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया हूँ, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और सबसे ज़्यादा मुझे इंस्टाग्राम पे comment आता है, जो महिलाएं होती हैं उनका ज़्यादा comment आता है कि हमको तोता चाहिए, हम तोता को पालेंगे। तो विशेषकर मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि आप घर में तोता मत पालिए। अगर पालना ही होता तो मैं भी बहुत तोता पालता। मैं भी आपको कितने भी वीडियो में दिखा चुका हूँ कि ये तोता बहुत अच्छा होता है, ये तोता पहाड़ी है और ये तोता मेल फीमेल है। मैं भी चाहता तो एक से एक तोता हम पाल लेते हैं अपने घर पर, लेकिन इसीलिए नहीं पालते हैं क्योंकि हानियाँ ही हानियाँ होने लगता है। तो जिस चीज़ से हमको हानि है उसको हम अपने घर में क्यों रखें, तो उनको आसमान में ही रहने दीजिए और आसमान में उड़ने दीजिए। और जो भी वीडियो मैं तोता का बनाया हूँ वो आप लोगों को केवल दिखाने के लिए बनाया हूँ। और अगर उसमें मैं जो पिंजड़े का जिक्र किया हूँ, अगर उसका जिक्र नहीं करता तो तोता और पिंजड़ा तो जानते हो, कहानियों में भी किताबों में भी लिखा रहता है कि तोता और पिंजड़ा जैसे, इसीलिए मैचिंग के लिए उसमें मैं बोल दिया हूँ। और उसमें मैं ये बढ़ावा नहीं दे रहा हूँ कि आप अपने घर पर तोता पालिए, पिंजड़े में कैद कीजिए। मैं तो ये कहता हूँ अगर आपको ज़्यादा विशेष ज़रूरी है तोता पालना तो घर में वैसे पालिए, लेकिन उसमें विशेष ध्यान ये रखना है कि आपके घर में बिल्लियाँ, छोटी बिल्ली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो जो तोता का बच्चा है, तोता है, उसको खा लेंगी। तो उम्मीद करेंगे वीडियो हमारा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा। उम्मीद करेंगे वीडियो हमारा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो। तो आगे से आने वाले वीडियो में देखिए क्या पता तोता वाला वीडियो हम और लाएं। और आप लोग हमारे चैनल पर जुड़े रहिए। इसी तरह से मैं आपको ब्लॉगिंग और तोता का वीडियो दिखाता रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।